नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके ही अपने YouTube channel mister 360 Gupta पे। और आज की वीडियो में आपके लिए जो मैच कवर करने वाले हैं वो मैच है दोस्तों E C S T ten Bologna का आज के दिन का चौथा मैच, जो यहाँ पे खेला जाएगा team Bologna versus team T R A के बीच में। तो दोनों ही टीम्स आज के दिन का अपना पहला जो मैच है वो ऑलरेडी खेल कर आ रहे हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम उनके लास्ट मैच के स्कोर कार्ड को और उनकी परफॉर्मेंस को अच्छी तरीके से एनालिसिस करेंगे, जिसके बेसिस पे आप ये डिसाइड कर पाओगे कि किस प्लेयर को कैप्टन और किस प्लेयर को वाइस कैप्टन बनाए। तो इसके लिए आपको वीडियो को बस कंप्लीट वॉच करना है, पूरा देखना है अगर आप लोग इस मुकाबले में विन करना चाहते हो। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहते हैं तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन, कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम भी कर लेना क्योंकि ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों, अब चलते हैं सबसे पहले स्कोर कार्ड की ओर। तो बात की जाए बोलोगना की, पहला मैच जीते हैं अपना छब्बीस रनों से। काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है टूर्नामेंट की। इस मैच में पहले बल्लेबाजी करने आते हैं, दस ओवर के अंदर सौ रन बनाते हैं और मात्र अपने पाँच विकेट ही गंवाते हैं। लेकिन जब बारी आती है इस टारगेट को डिफेंड करने की तो अपोनेंट को चौहत्तर रनों पे रोकते हैं और उनके नौ विकेट गिरा देते हैं। तो इनकी ओर से यहाँ पे उमर गुज्जर ओपन करने आते हैं मलिक सरफराज के साथ। उमर गुज्जर हमेशा की तरह इस मैच में भी अच्छा परफॉर्म करते हैं, उन्नीस गेंदों पे चालीस रन बनाते हैं। मलिक सरफराज दोस्तों यहाँ पे छः गेंदों पे दस। वन डाउन दोस्तों यहाँ पे रशीद आते हैं जो कि सात गेंदों पे सात। तसीन मुस्तफ़ा दोस्तों सत्रह गेंदों पे उनतीस रन बना के not out रहते हैं। फैज़ान नज़र दोस्तों चार गेंदों पे पाँच। अदनान एक गेंद खेलते हैं, खाता नहीं खोल पाते हैं। और सलीम जो कि इनके कीपर हैं, ये छः गेंदों पे एक रन बनाते हैं और काफ़ी ज़्यादा ही नीचे बैटिंग कर रहे हैं। तो इनकी ओर से आपके लिए जो इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहेंगे वो दोस्तों यहाँ पे उमर गुज्जर, मलिक सरफराज, रशीद, ये तीन तो यहाँ से मस्ट इंपॉर्टेंट है। बाकी यहाँ पर देखिए जो नीचे के ये बैट्समैन है ये चारों, इनका बैटिंग ऑर्डर आपस में चेंज हो सकता है। हो सकता है नज़र ऊपर आ जाए, हो सकता है कि अदनान नीचे ऊपर कर दिए जाएँ, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। बाकी ये तीन तो कन्फर्म है कि आपको इसी नंबर पे बैटिंग करते हुए दिखेंगे। बात की जाए गेंदबाजी की तो नौ विकेट अपोनेंट के निकाले इन्होंने। गेंदबाजी में काफ़ी ही ज़्यादा ऑप्शन है इनके पास। आप देख सकते हो यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात गेंदबाजी के ऑप्शन है, जिसमें से इनकी ओर से उमर गुज्जर ने दो ओवर डाले थे, हुज़ैफ़ा महमूद ने दो ओवर डाले थे और के अब्दुल जो कि इनके कैप्टन इन्होंने दो ओवर डाले। दोनों को ही यहाँ पे, तीनों को ही यहाँ पे विकेट मिले। सबसे ज़्यादा विकेट महमूद ने निकाले, एक विकेट इनका लकीली इनको मिल गया था, हिट विकेट हो गया था बैट्समैन, और यहाँ पे के अब्दुल का भी एक विकेट हिट विकेट था। बाकी यहाँ पर आकाशदीप ने गेंदबाजी काफ़ी अच्छी की, रशीद ने भी यहाँ पे बॉलिंग की जो अभी तक बॉलिंग नहीं कर रहे थे। इसके अलावा फैज़ान इनके मेन बॉलर हैं, तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि फैज़ान भी आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे। तो ये चार जो बॉलर हैं इनको तो आपको कन्फर्म अपनी टीम में लेकर जाना है, जिनके ऊपर मैंने यहाँ पे मार्कअप किया है।
अब बात कर लेते हैं यहाँ पे दोस्तों इनके ओपोनेंट टीम की। अगर बात की जाए यहाँ पे टीम TRA की, तो ये भी अपना लास्ट मैच इकहत्तर रनों से जीत कर आए हैं। तो इनकी भी टीम काफ़ी ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। इनकी टीम सबसे पहले बल्लेबाजी करती है, दस ओवर के अंदर एक सौ इकतालीस रन बनाती है और मात्र अपने तीन विकेट गंवाती है। और जब बारी आती है इस टारगेट को डिफेंड करने की तो अपोनेंट को सत्तर रनों पर रोकती है और उनके नौ विकेट गिरा देती है। तो इनकी ओर से यहाँ पे तनवीर और काशिफ ओपन करने आते हैं। तनवीर एक अच्छी नहीं खेलते हैं, क्या इक्कीस गेंदों पे कुछ बासठ रन बनाते हैं। काशिफ जल्दी आउट हो जाते हैं दो गेंदों पे बिना खाता खोले। लवप्रीत नंबर तीन पर आते हैं और ये भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं, चौबीस गेंदों पे छत्तीस रन बनाते हैं। आवेश यहाँ पे दोस्तों बारह गेंदों पे इक्कीस रन बनाते हैं। कामरान हुसैन जो कि इनके कीपर हैं, दो गेंदों पे आठ रन बनाते हैं। तो इनकी ओर से आपके लिए जो इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहेंगे वो यहाँ पे तनवीर, काशिफ, लवप्रीत, ये तीन यहाँ से इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी लवप्रीत का भी मैं कंफर्म नहीं कह सकता हूँ कि इसी नंबर पे आके बैटिंग करेंगे। बाकी काशिफ, तनवीर तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। गेंदबाजी की बात की जाए, नौ विकेट अपोनेंट के निकाले। इनकी भी बॉलिंग ऑप्शन देखिए आप, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात गेंदबाजी के ऑप्शन इनके पास में है। जिन इनमें से काशिफ ने एक ही ओवर किया लेकिन दो विकेट निकाली है। शाकिब अरशद ने भी एक ओवर किया पर इनको दो विकेट मिल गए। सदाकत अली हर एक मैच में दो ओवर करा रहे हैं, इनको दो विकेट मिले। अतीफ रज़ा को दो विकेट मिला। इसके अलावा यहाँ पे कराजाई ने भी दो ओवर की बॉलिंग की पर इनको यहाँ पर एक भी सफलता नहीं मिली। तो ये जो इनके पांच बॉलर ये तो कन्फर्म है और यही पांचों आपको मुझे लगता है कि पूरे दस ओवर करके देंगे। तनवीर रज़ाक के काफ़ी कम चांसेस रहेंगे बॉलिंग करने के। तो उम्मीद करेंगे आपको ये वीडियो अभी तक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो वीडियो को आपने लाइक नहीं किया है तो मेरे भाई क्या कर रहे हो, एक लाइक कर दो फटाफट से। चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लो, घंटा ज़रूर दबा लो आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए। और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो ज़रूर दोस्तों ये काम कर लेना। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी आफ्टर लाइन या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं जो यहाँ पे दी गई मेरी टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहते हो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट दोनों जगह पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो। तो ये काम दोस्तों कर लेना क्योंकि ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं सीधा ऐप की ओर, जहां पर आपको कमाल का टीम कॉम्बिनेशन क्रिएट करके दिखा देते हैं। तो बात की जाए अगर यहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन की तो देखेंगे चार से पाँच ऑप्शन है आपके सामने। दो यहाँ पर तीन चार ऑप्शन है जैसे कि जिसमें से दो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ए आशिक और यहाँ पे सरफराज। सरफराज देखिए ओपन करने आ रहे हैं लेकिन अपनी टीम के लिए कीपिंग नहीं कर रहे हैं। कीपिंग कौन कर रहा है? सलीम। और यहाँ पर अपनी टीम के लिए ए आशिक शायद कीपिंग कर रहे हैं, ये देख लेते हैं कैचेस इनके। तो एक कैच इन्होंने पकड़ा है, जबकि के हुसैन की बात की जाए तो इनका यहाँ पे कुछ भी अनअवेलेबल ही है, अनअवेलेबल नहीं, कुछ ग्लिच है यहाँ पे ऐप पे। बाकी आप इनका देख लो, यहाँ पे थोड़ा सा ग्लिच चल रहा है इस मैच में।
तो अभी के लिए यहाँ पर मैं सरफराज को ही पिक करूँगा क्योंकि ओपन करते हैं। बाकी अगर यहाँ पर ए असिक की टीम पहले बैटिंग करेगी तो मैं हो सकता है कि असिक के साथ भी चला जाऊँ, क्योंकि टैलेंटेड ये भी हैं और इनका स्टैट भी काफ़ी अच्छा है। तो यहाँ पर अभी इन दोनों में आपको डिसाइड करना है। तो मैंने तो अभी सरफराज को पिक किया, बाकी अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करेगी तो मैं ए अशिक के साथ जाऊँगा। बैटिंग की बात की जाए, तनवीर इंपॉर्टेंट है, बैटिंग करते हैं। हुजैफ़ा महमूद ये भी कन्फर्म नहीं है कि इस मैच में इनको बॉलिंग मिलेगी या नहीं मिलेगी, क्योंकि ये इनके एक पार्ट टाइम बॉलर है, इनके मेन बॉलर नहीं है। लेकिन इनका सिलेक्शन इतना ज़्यादा है तो लेके चलना पड़ेगा, क्योंकि आपके अपोनेंट ज़रूर इनको पिक करके आएंगे। तीसरे ऑप्शन हमारे पास रशीद रहेंगे। बाकी यहाँ पर एल सिंह है, आप चाहो तो इन पर रिस्क ले सकते हो, इनको यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। लास्ट मैच में छत्तीस रन आके बनाए इन्होंने वन डाउन आकर, तो अगर इनकी टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो ये एक इंपॉर्टेंट चॉइस रहेंगे और इनका सिलेक्शन भी कम है, तो काफ़ी अच्छी एक डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं। तो बैटिंग से यहाँ पर जो तीन इंपॉर्टेंट बैट्समैन हैं इनको हमने पिक कर लिया है। ऑलराउंडर सेक्शन की बात की जाए तो कशिफ इंपॉर्टेंट है, बैटिंग बॉलिंग करेंगे। गुज्जर इंपॉर्टेंट है। ए रज़ा सलीम, ये बंदा जो है अभी तक इतने मैचेस खेला है और लास्ट मैच में दो विकेट निकाले हैं। जाना चाहो तो जा सकते हो इनके साथ, क्योंकि और कोई ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल है नहीं, तो आप चाहो तो यहाँ पे तीन ऑलराउंडर को ले सकते हो। ए चीमा अगर खेलते हैं तो ये भी एक अच्छी ऑप्शन रहेंगे पिक करने के लिए, तो आप इनको भी ट्राई कर लेना। बॉलिंग से सली को पिक करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर हम पिक करेंगे नज़र को, कि अब्दुल इंपॉर्टेंट है, सिलेक्शन कम है इनका। और लास्ट आपको पिक करना है, यहाँ पर आप जा सकते हो के के साथ, अदनान के साथ। अदनान देखिए लास्ट के कुछ मैचेस से बॉलिंग ही नहीं करा रहे हैं, क्यों? क्योंकि इनके बॉलर जो हैं, क्योंकि इनके जो ओवर हैं वो यहाँ पे हुजैफ़ा महमूद कर रहे हैं। तो अगर अदनान को लेने का कोई मतलब नहीं है, आप चाहो तो यहाँ पर अरसद को ले सकते हो, जो कि आपको दो ओवर की बॉलिंग करके दे देंगे। और दोनों ही टीम काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। कुछ अगर मैं आपको डिफरेंशियल बताऊं तो ये दीप को ट्राई कर लेना, लास्ट मैच में एक ओवर ही मिला था जिसमें भी विकेट निकाला इस बंदे ने, टैलेंटेड है। बाकी मुझे नहीं लगता आप कोई चेंज कर पाओगे। बाकी अगर आप चाहो तो यहाँ पे चार बैट्समैन के साथ जा सकते हो, एल सिंह को भी पिक कर सकते हो। बाकी मेरी टीम यहाँ पे जो है वो रेडी हो गई है। बुलाग बुलागना की टीम ने चार मैच खेले हैं, जिसमें से तीन मैच जीती है, सिर्फ एक मैच हारी है। तो जिस कारण से छः खिलाड़ी मैंने इनकी टीम से पिक किए हैं और पाँच प्लेयर टीआरए की ओर से लिए हैं। कॉम्बिनेशन की बात की जाए, one keeper, three batsman, three allrounder, four bowler का कॉम्बिनेशन तैयार किया है। कैप्टन वाइस कैप्टन अगर आप पूछोगे मुझसे मैं किसे बनाऊंगा तो captain Gujjar, vice captain Kashif, क्योंकि गुज्जर में आपको कंसिस्टेंसी देखने को मिलेगी। ऐसा कोई भी मैच नहीं है जहां पर इन्होंने पॉइंट ना दिए हों, तो जिस कारण से मेरे captain Gujjar, vice captain Kashif रहेंगे। तो मेरी दोस्तों टीम जो है वो रेडी हो गई है, इसको सेव कर देते हो और एक बार आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू ले लीजिए। सेम टीम के साथ ही दोस्तों मैं स्मॉल लीग ज्वाइन करूंगा और सेम टीम के साथ ही मैं ग्रैंड लीग ज्वाइन करूंगा। तो एक बार आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू ले लें और जहां पर भी आप इन्वेस्ट करें वहां पे जाकर आप लोग हमारी इस टीम का यूज़ कर सकते हैं। बाकी अगर इस टीम से कोई भी प्लेयर नहीं प्ले करता है आफ्टर लाइन या टॉस के बाद, या दोस्तों जो हमारी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन है और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहते हो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन, कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हो। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना, क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। बाकी अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना, घंटा दबा लेना आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो मिलेंगे आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।